हेलो बच्चों, आज हम पढ़ रहे हैं कक्षा दसवीं के काव्यखंड के पाठ पांच, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कविता उत्साह और अट नहीं रही है के प्रश्नोत्तर आज हम करेंगे। दोनों कविताओं के प्रश्नोत्तर हम साथ में करेंगे। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जो कि आपकी Kshitij भाग दो का पाठ पांच है, उसके प्रश्नोत्तर बहुत ही सरल भाषा में आज हम करने वाले हैं, जिससे कि आपको आसानी से याद हो जाए। और इसके पहले हमने बाकी के अध्यायों के भी प्रश्नोत्तर बना दिए हैं, यदि आपने नहीं देखे हो तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। और इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा नौवीं और दसवीं के महत्वपूर्ण प्रश्नों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं। प्रश्न पहला, उत्साह कविता का है यह। कवि बादल से फुहार, रिमझिम या बरसने के स्थान पर गरजने के लिए कहता है क्यों? तो इसका उत्तर होगा, कवि बादल से फुहार, रिमझिम या बरसने के स्थान पर गरजने के लिए कहता है क्योंकि वह बादल के माध्यम से नई कविता की रचना करने वाले कवियों को उत्साहित कर रहा है, जिससे कि वह बादल की गरज के समान क्रांति पैदा करने वाले काव्य की रचना करे। तो कवि जो है बादलों के माध्यम से वास्तव में कवियों को प्रोत्साहित करने की कोशिश कर रहा है कि यदि बादल गरजते हैं तो उनके गरजने से जनजीवन पर कितना प्रभाव होता है। उसी प्रकार नवी नई कविता की रचना करने वाले, नवीन कविता की रचना करने वाले कवि भी उत्साह के साथ क्रांति के स्वरों में अपने काव्य की रचना करे। तो इस प्रकार से इसका अर्थ होगा, कवि बादल से फुहार, रिमझिम या बरसने के स्थान पर गरजने के लिए कहता है। इतना तो हमें प्रश्न में से ही लिखना है। उसके बाद आएगा, क्योंकि वह बादल के माध्यम से नई कविता की रचना करने वाले कवियों को उत्साहित कर रहा है, जिससे कि वह बादल की गरज के समान क्रांति पैदा करने वाले काव्य की रचना करे। इसके बाद अगला प्रश्न नंबर दो है, कविता का शीर्षक उत्साह क्यों रखा गया है? तो यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि उत्साह कविता जो है उसका शीर्षक उत्साह क्यों रखा गया है। तो इसका उत्तर होगा, कविता का शीर्षक उत्साह रखा गया है जिसके निम्नलिखित कारण है। तो इसमें पहला कारण हम बताएंगे, कविता के माध्यम से बादलों को गरजने के लिए उत्साहित किया गया है। बादलों को गरजने के लिए उत्साहित किया गया है, इसलिए उत्साह नाम रखा गया है। दूसरा है, कविता के माध्यम से कवि नई कविता की रचना करने वाले कवियों को उत्साहित करना चाहता है। तीसरा है, बादलों को बरसकर विश्व की व्याकुलता दूर करने के लिए उत्साहित किया गया है।
और चौथा है, कविता में बादल को व कवियों को लोक कल्याण के लिए उत्साहित किया गया है। तो इस प्रकार ये कारण थे कि कविता का नाम उत्साह रखा गया है। पहला कारण तो यह है कि इसके माध्यम से बादलों को गरजने के लिए उत्साहित किया गया है। ठीक है, बादलों को गरजने के लिए उत्साहित किया गया है। दूसरा है, कविता के माध्यम से कवि नई कविता की रचना करने वाले कवियों को उत्साहित करना चाहता है, जो कि हमने पहले प्रश्न के उत्तर में भी पढ़ा था। तीसरा है, बादलों को बरसकर विश्व की व्याकुलता दूर करने के लिए उत्साहित किया गया है। और चौथा है, कविता में बादल को व कवियों को लोक कल्याण के लिए उत्साहित किया गया है। तो इन सभी कारणों से कविता का नाम या कविता का शीर्षक उत्साह रखा गया है। इसके बाद प्रश्न नंबर तीसरा है, कविता में बादल किन किन अर्थों की ओर संकेत करता है? कविता में बादल के माध्यम से ही बात कही गई है, तो बादल जो है किन किन अर्थों की ओर संकेत करता है हमें बताना है। तो इसका उत्तर होगा, कविता में बादल निम्नलिखित अर्थों की ओर संकेत करता है। पहला, बादल को बलशाली दिखाया गया है, जो अपना घनघोर रूप धारण करके पूरे आकाश को ढक लेता है। इस रूप में बादल का अर्थ बलशाली है। तो पहले में तो हम याद करेंगे बलशाली, क्योंकि बादल को बलशाली दिखाया गया है। बादल का अर्थ बलशाली से है, क्योंकि वह जो है अपना घनघोर रूप धारण करके पूरे आकाश को ढक लेता है। इस रूप में बादल का अर्थ बलशाली है। तो पहले पॉइंट में पहले पॉइंट में हमें बलशाली याद करना है। बादल को बलशाली दिखाया गया है, जो अपना घनघोर रूप धारण करके पूरे आकाश को ढक लेता है। इस अर्थ में या इस रूप में बादल का अर्थ बलशाली है। दूसरा है, कविता में बादल को पीड़ित प्यासे जन की आकांक्षा को पूरा करने वाला दिखाया गया है। यहाँ बादल का अर्थ लोक कल्याणकारी है। बादल लोक कल्याणकारी कार्य कर रहा है, क्योंकि वह जो प्यासे लोग हैं, प्यासी जो जनता है, उनकी आकांक्षा को, उनकी प्यास को पूरा करेगा। तो यहाँ पर आएगा दूसरे में लोक कल्याणकारी अर्थ में। कविता में बादल को पीड़ित प्यासे जन की आकांक्षा को पूरा करने वाला दिखाया है। यहाँ बादल का अर्थ लोक कल्याणकारी से है। इसके बाद तीसरा तीसरा पॉइंट है, कविता में बादल को नई कविता के लिए कवियों के मन में नई कल्पना और नए अंकुर पैदा करने वाला बताया गया है। इस अर्थ में बादल सामाजिक क्रांति के रूप में है। तो बादल यहाँ सामाजिक क्रांति के रूप में है, क्योंकि बादल के माध्यम से कवि जो है नई कविता की रचना करने वाले कवियों के मन में नई क्रांति पैदा करवाना चाहता है। तो यहाँ पे सामाजिक क्रांति के रूप में उसका अर्थ हो रहा है। कविता में बादल को नई कविता के लिए कवियों के मन में नई कल्पना और नए अंकुर पैदा करने वाला बताया गया है। इस अर्थ में बादल सामाजिक क्रांति के रूप में है।
अगला जो चौथा पॉइंट है, कविता में बादल को उत्साह उत्पन्न करने वाले के रूप में दिखाया गया है। उत्साह उत्पन्न करने वाले, ठीक है, इस अर्थ में दिखाया गया है। तो यहाँ पर जो अर्थ अलग अलग लिए गए हैं, बादल से जो जो अर्थ प्रकट हो रहे हैं वो है बलशाली, लोक कल्याणकारी अर्थ में है, सामाजिक क्रांति के अर्थ में और उत्साह उत्पन्न करने वाले के अर्थ में है। तो इस प्रकार यहाँ पर बादल के अलग अलग अर्थ की ओर वह संकेत कर रहे हैं। इसके बाद प्रश्न नंबर चौथा है, शब्दों का ऐसा प्रयोग जिससे कविता के किसी खास भाव या दृश्य में ध्वन्यात्मक प्रभाव पैदा हो, नाद सौंदर्य कहलाता है। उत्साह कविता में ऐसे कौन से शब्द हैं जिनमें नाद सौंदर्य मौजूद है, छाट कर लिखे। तो यहाँ पर हमको कविता में से छाट कर वह शब्द लिखने थे जिसमें नाद सौंदर्य मौजूद है, तो वह शब्द है, तो इसका उत्तर होगा पहला है घेर घेर घोर गगन धाराधर ओ। तो पहली जो लाइन है कविता की उसके ये शब्द ध्वनात्मकता नाद सौंदर्य पैदा कर रहे हैं। दूसरा है ललित ललित काले घुंघराले और तीसरा है विकल विकल उन्मन थे उन्मन। तो इस प्रकार यह तीन जो तीन जो कविता की लाइनें हैं या नाद सौंदर्य प्रस्तुत कर रही हैं इनके शब्द, तो यह हमने छाट कर यहाँ लिख दिए हैं। इसके बाद निराला की ही कविता अट नहीं रही है के प्रश्नोत्तर हम करेंगे। तो अट नहीं रही है और उत्साह दोनों कविताएं साथ में हैं, ठीक है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जो कि आपके काव्य खंड का क्षितिज भाग दो के काव्य खंड का पाठ पांच है और इसके प्रश्नोत्तर अब हम करेंगे। तो प्रश्न पहला है, छायावाद की एक खास विशेषता है अंतर्मन के भावों का बाहर की दुनिया से सामंजस्य बिठाना। कविता की किन पंक्तियों को पढ़कर यह धारणा पुष्ट होती है, लिखिए। तो हमें किन लाइनों को, कविता की लाइनों को पढ़कर यह धारणा पुष्ट हो रही है कि हमारे अंतर्मन के भाव भावों के बाहर की दुनिया से हम सामंजस्य बिठा सकते हैं। तो इसका उत्तर होगा, कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो। तो इन लाइनों का अर्थ होगा कि फागुन की सुंदरता सर्वव्यापक है, हर जगह मौजूद है और इतनी अधिक हो रही है कि सारे और प्रसन्नता से भर गए हैं, सभी जन प्रसन्नता से भर गए हैं और लोगों के मन में काल्पनिक काल्पनिक विचार आने लग गए हैं, वे कल्पना में ही विचरण करने लग गए हैं। इसलिए यहाँ लिखा कि उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो, मतलब पर पर मतलब यहाँ पंख से है, तो तुम उड़ने के लिए पंख प्रदान कर देते हो। चारों ओर इतनी सुंदरता है कि हर किसी का मन कल्पना लोक में विचरण कर रहा है। तो इस तरह से इसका अर्थ होगा और हमें ये चार लाइनें यहाँ लिखनी है। इसके बाद प्रश्न नंबर दूसरा है, कवि की आंख फागुन की सुंदरता से क्यों नहीं हट रही है? तो इसका उत्तर होगा, कवि की आंख फागुन की सुंदरता से हट नहीं रही है क्योंकि फागुन की सुंदरता धरती के कोने कोने में फैल रही है। फागुन का मादक सौंदर्य बहुत ही आकर्षक है।
तो इस कारण से कवि की आंख फागुन की सुंदरता से नहीं हट रही है। तो कवि की आंख फागुन की सुंदरता से हट नहीं रही है, क्योंकि फागुन की सुंदरता धरती के कोने कोने में फैल रही है। फागुन का मादक सौंदर्य बहुत ही आकर्षक है। इसके बाद इस कविता का प्रश्न नंबर तीसरा है, प्रस्तुत कविता में कवि ने प्रकृति की व्यापकता का वर्णन किन रूपों में किया है? प्रकृति की व्यापकता का वर्णन किन रूपों में किया है? तो इसका उत्तर होगा, प्रस्तुत कविता अट नहीं रही है में कवि ने प्रकृति की व्यापकता का वर्णन निम्न रूपों में किया है। तो यहाँ पहला रूप लिखेंगे, फागुन में प्रकृति का सौंदर्य सर्वव्यापक है। प्रकृति का सौंदर्य फागुन में सर्वव्यापक है। दूसरा है, फागुनी हवा से धरती का कोना कोना भर गया है और मन प्रसन्न होकर पंख लगाकर उड़ने लगा है। तीसरा होगा, फागुन के सौंदर्य से आंखें हट नहीं रही है। चौथा है, पेड़ों की डालियां पत्तों से भरी हुई है, उनमें फूल लगे हैं जो माला के समान शोभायमान हो रहे हैं। तो यहाँ पर हम बताएंगे प्रकृति की व्यापकता का वर्णन हमें बताना था किन रूपों में किया गया। तो पहला रूप था फागुन में प्रकृति का सौंदर्य सर्वव्यापक है। दूसरा है फागुनी हवा से धरती का कोना कोना भर गया है और मन प्रसन्न होकर पंख लगाकर उड़ने लगा है। तीसरा है फागुन के सौंदर्य से आंखें हट नहीं रही है। और चौथा है पेड़ों की डालियां पत्तों से भरी हुई है, उनमें फूल लगे हैं जो माला के समान शोभायमान हो रहे हैं। इसके बाद प्रश्न नंबर चौथा है, फागुन में ऐसा क्या होता है जो बाकी ऋतुओं से भिन्न होता है? तो हमें यहाँ बताना है कि फागुन में ऐसा क्या होता है जो बाकी ऋतुओं से भिन्न होता है। तो यहाँ जो कविता दे रखी थी फागुन पर ही थी, तो हम उसके आधार पर भी इसमें लिख सकते हैं कि फागुन में ऐसा क्या होता है जो बाकी ऋतुओं से भिन्न होता है। तो इसका उत्तर होगा, तो हमने यहाँ पॉइंट में लिखे हैं, पहला पॉइंट है फागुन में प्रकृति बहुत ही सुंदर दिखाई देती है। दूसरा है फागुन की मादक सुगंधित हवा चारों ओर फैल जाती है। तीसरा है फागुन में पेड़ पौधों पर नए पत्ते आते हैं और सुंदर फूल लगते हैं, क्योंकि फागुन में ही पेड़ पौधों पर नए पत्ते आते हैं, उसमें सुंदर फूल लगने लगते हैं। चौथा, फागुन की सुंदरता के कारण मानव मन भी प्रसन्न हो जाता है और कल्पना लोक में विचरण करने लगता है। तो यहाँ पर बहुत आसान उत्तर है कि फागुन में ऐसा क्या होता है जो बाकी ऋतुओं से भिन्न होता है। तो पहला पॉइंट हम लिख देंगे, फागुन में प्रकृति बहुत ही सुंदर दिखाई देती है। दूसरा है फागुन की मादक सुगंधित हवा चारों ओर फैल जाती है। तीसरा है फागुन में पेड़ पौधों पर नए पत्ते आते हैं और सुंदर फूल लगते हैं। अगला है फागुन की सुंदरता के कारण मानव मन भी प्रसन्न हो जाता है और कल्पना लोक में विचरण करने लगता है। इसके बाद अगला प्रश्न नंबर पांचवा है, इन कविताओं के आधार पर निराला के काव्य शिल्प की विशेषताएं लिखिए। तो काव्य शिल्प की विशेषताएं हमें यहाँ लिखनी है, इसका उत्तर होगा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला छायावाद के प्रमुख कवि है। उनकी कविताओं में छायावादी काव्य की विशेषताएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। निराला के काव्य शिल्प की विशेषताएं निम्नलिखित है। तो हमें पता होना चाहिए कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला छायावाद के प्रमुख कवि है। छाया, छायावाद के चार प्रमुख स्तंभ है, उनमें से एक जो प्रमुख है वह है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और ये छायावादी कवि है और इनकी कविताओं की विशेषताएं या काव्य शिल्प की विशेषताएं निम्नलिखित है। तो पहला है भाषा। सबसे पहले हम भाषा के बारे में लिखेंगे। निराला जी की भाषा शुद्ध सरल हिंदी भाषा है, जिसमें तत्सम व तद्भव शब्दों का प्रयोग मिलता है। ओजपूर्ण भाषा के लिए निराला प्रसिद्ध है। तो निराला जी की भाषा ओजपूर्ण भाषा है। तो भाषा के बारे में हम लिख देंगे, निराला जी की भाषा शुद्ध सरल हिंदी भाषा है, तत्सम व तद्भव शब्दों का प्रयोग मिलता है, ओजपूर्ण भाषा उनकी विशेषता है। इसके बाद दूसरा है अलंकार। उनके काव्य में अलंकारों का सुंदर प्रयोग मिलता है, जिनमें अनुप्रास, उपमा व पुनरुक्ति प्रकाश प्रमुख है। इसके बाद अगला है छंद। निराला जी ने छंद मुक्त काव्य की रचना की है। वे छंद मुक्त काव्य के प्रवर्तक माने जाते हैं। अगला है ध्वन्यात्मकता। उनकी काव्य रचना में ध्वन्यात्मकता व संगीतात्मकता का गुण पाया जाता है। तो इस प्रकार चार विशेषताएं हम लिख देंगे यहाँ पर उनके काव्य शिल्प की: भाषा, अलंकार, छंद और ध्वन्यात्मकता। ठीक है, तो इस प्रकार हमने निराला जी के काव्य शिल्प की विशेषताएं लिख दी है और इस कविता निराला जी की जो दो कविताएं उनके प्रश्नोत्तर भी पूरे हो चुके हैं। और इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए, प्रश्नोत्तर के लिए और कक्षा नौवीं और दसवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।